श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ आज जो उपाय लेके आई हूँ ना, वो बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय है। अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत समय से रोग से ग्रसित है, किसी बच्चे को बहुत लंबे समय से फीवर है, बुखार है और उतर नहीं रहा है, बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार पड़ता है, तो रोग मुक्ति के लिए आज आपको एकादशी और सोमवार के दिन, यानी कि आज सोमवार है और एकादशी तिथि पड़ रही है, तो आपको ये उपाय अवश्य करना चाहिए। भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए, रोग मुक्ति के लिए किए गए ये उपाय बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसी भी कार्य सिद्धि के लिए किए गए उपाय किसी विशेष समय अवधि में किए जाए तो उनमें सफलता अवश्य ही मिलती है। जैसे कि शिव महापुराण में लिखा है कि भगवान शिव ने ही वार, तिथि और समय, एक एक पल की रचना भगवान शिव ने की है। और हमारे जो शास्त्र है ना, वो कहते हैं, जैसे कि लिंग पुराण, नर्मदा पुराण, शिव महापुराण, कि रोग मुक्ति के लिए कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार है, बहुत समय से रोग से ग्रसित है, कई तरह के इलाज करवा लिए, लेकिन अगर उसको फ़ायदा नहीं हो रहा है, किसी भी तरह का भयानक रोग हो गया है और फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो अगर आप किसी से भी पूछेंगे तो वो एक समय अवधि में आपको उपाय बताएगा। और पूज्य पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा शिव महापुराण की कथा में बताया गया है कि कुमारखंड में वर्णन किया गया है कि नौ बजकर पंद्रह मिनट पर रोगी व्यक्ति के द्वारा भगवान शिव का अभिषेक कराया जाता है तो उसको रोग से मुक्ति मिलती है। धीरे-धीरे उसके रोग जो है ना वो ख़त्म होने लगते हैं। अगर रोगी व्यक्ति भगवान शिव का अभिषेक नहीं कर सकता है तो जो रोगी व्यक्ति है उसके कुल का जो भी सदस्य है वो अगर भगवान शिव का नौ बज के पंद्रह मिनट पर उस रोगी व्यक्ति के रोग मुक्ति के लिए उपाय करता है, भगवान शिव का अभिषेक करता है और साथ में महामृत्युंजय मंत्र का उच्चारण करता है, तो रोग जो है ना वो समाप्ति की ओर जाता है। भगवान शिव की महाशिव पुराण कहती है कि रोग से मुक्ति पाने के लिए एक कलश में जल ले लीजिए, शुद्ध जल लेना है। अगर आपके पास गंगा जल हो तो उसकी भी कुछ बूंदें उसमें डाल लीजिए, थोड़ा सा उसमें कच्चा दूध मिलाइए और थोड़ी सी काली तिल, थोड़ा सा सूखा आंवला, या तो आंवला डाल दीजिए या फिर आंवले का जो पाउडर होता है ना वो डाल दीजिए, और सूखा बिला जो बेल फल होता है ना, बेल फल, वो, वो भी मार्केट में आपको मिल जाता है, सूखा बेल फल उसका पाउडर मिल जाता है। अगर पाउडर नहीं मिले तो आप सूखा बेल, बेल का फल होता है ना वो भी ले सकते हैं और उस पाउडर बना लीजिए। अगर सूखा बेल फल है तो उसका पाउडर बना के रख लीजिए और जब भी आप उपाय करते हैं तब आप इसका प्रयोग कर लीजिए। और अगर गीला बेल फल है तो उसको आप पीस कर उसका एक उपटना तैयार करिए, और सूखा बेल फल मिल रहा है तो उसको भी आप भिगोकर और उसका आप पेस्ट तैयार कर लीजिए। जिस तरह से उपटना तैयार करते हैं ना, उस तरह से उपटना तैयार कर लीजिए। इन सभी चीज़ों को लेके जाना है आपको भगवान शिव के मंदिर में और वहाँ जाकर आपको रोगी व्यक्ति के लिए प्रार्थना करनी है। अगर रोगी व्यक्ति इस उपाय को करता है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन जैसे छोटे बच्चे हैं, बीमार रहते हैं, तो आपको खुद ही करना है। जो जो रोगी व्यक्ति है उसके कुल के लोग करेंगे इस उपाय को तो बहुत ही अच्छा रहेगा। बस करना ये है कि जो रोगी रोगी व्यक्ति है ना, उसको आप इन सभी सामग्रियों को स्पर्श करा लीजिए। उसके पश्चात इस उपाय को आप भी खुद बड़े लोग भी कर सकते हैं। जैसे बच्चे हैं तो बच्चे जैसे बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं तो वो नहीं कर पाते हैं। जिन बच्चों को न्यूमोनिया की शिकायत रहती है तो आप खुद माँ बाप पेरेंट्स इस उपाय को कर सकते हैं। तो कैसे करना है समझ लीजिए अच्छे से। ये जो सामग्री आपने तैयार करी है इनको ले जाकर भगवान शिव के मंदिर में सबसे पहले उपटने से भगवान शिव का आप अच्छे से उपटना कर दीजिए। उसके पश्चात और फिर जो जल है ना, उससे भगवान शिव का अभिषेक कर दीजिए और मंत्र का उच्चारण करना है। कौन सा मंत्र है? ओम जुम सहा। इस मंत्र का आपको उच्चारण करना है। और जब आप उपटना और जल चढ़ा देते हैं उसके पश्चात उसी का थोड़ा सा भाग आप जो बच्चा बीमार है उसके लिए लेके आ जाइए। जो बच्चा या बड़ा जो भी बीमार है उसके लिए लेके आ जाइए ना, थोड़ा सा उपटना और जो आप जल चढ़ा रहे हैं दूध के साथ में उसको लेके आ जाइए। और जो रोगी व्यक्ति है, जो रोगी बच्चा है, उसके आप हृदय पर और साथ में मस्तिष्क पे लगा दीजिए। पूरे आप उसको अच्छे से लगाने के बाद आप उसको गीले कपड़े से पोंछ दीजिए और झटकार दीजिए। इस तरह से आप देखेंगे कि बच्चे को जो रोग है, बुखार है, निमोनिया की शिकायत, वो धीरे धीरे करके समाप्त होने लग जाएगी। बस आपको ये उपाय करना है और मंत्र का उच्चारण करना है ओम जूम स्वाहा का। और हाँ, इस उपाय को आप जब भी आपका बच्चा बीमार रहता है तब कर सकते हैं। इसके लिए कोई समय अवधि नहीं है, कोई तिथि नहीं है। आप जब भी आपका बच्चा रहे कि हाँ ये बीमार हो रहा है, इसको बुखार आ रहा है, तो उस समय आप इस मंच मंत्र का उच्चारण करते हैं, उस उपाय को करिएगा, बच्चे की बीमारी में ज़रूर फ़ायदा होगा। ये तो हो गए आज के उपाय रोग मुक्ति के लिए, लेकिन इससे पहले भी मैंने रोग मुक्ति के लिए एक वीडियो अपलोड करा था जिसमें चौमुखी दीपक तैयार करके आटे का चौमुखी दीपक तैयार करना है और किस तरह से आपको इस उपाय को करना है वो पूरा समझाया था। लेकिन उसमें एक बार बार कमेंट आ रहा है कि चौमुखी दीपक को हमको कहाँ जलाना है, जला के आना है कि नहीं जलाना है, इस पे बहुत सारे कमेंट आए। तो मैं बता देती हूँ कि चौमुखी दीपक को आपको वहाँ पर जला के आना है। ये आप समझ लीजिए कि चौमुखी दीपक को वहाँ पर आपको जला के आना है। किस तरह से करना है पूरा अच्छे से समझाया समझाया है मैंने, और उसके ऊपर मैंने एक और वीडियो वापस से बना के डाला था, तो वो भी देख लीजिएगा आप जाकर। तो ये थे आज के उपाय जानकारी। अच्छी लगे हों उपाय तो आप कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिख दीजिएगा। फिर मिलती हूँ हमारे पूज्य पंडित प्रदीप मिश्रा द्वारा बताए गए उपायों के साथ में। तब तक के लिए राधे राधे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।